नमस्कार दोस्तों दोस्तों कई बार हमारा एलसीडी लीडी का बॉर्ड में जो है पुराना बॉर्ड हराब हो जाता है एसे कि आप यहां पर कुछ बॉर्ड मेंध को सकते हैं मारे पास या फिर कई बार हमारा जो वर वर यह नो Greek है नॉर्मल होता है जैसे borrow लोग जानते हैं कि आजकल Android LED TV का जमाना है और Android LED TV मार्केट में आया हुआ है तो पुराने LCD LED के बोर्ड को निकाल के आप इनकी जगह पे Android Smart Board जो है मार्केट का वो लगा सकते हैं easily मार्केट में मिल जाता है तो इसी तरीके से आज हमारे पास एक Android बोर्ड है मार्केट से आया हुआ नया बोर्ड इसको हम ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर कौन सा Android बोर्ड है जो कि किसी भी LCD LED में आसानी से लग जाता है बिल्कुल छोटा सा यह Android बोर्ड है तो इस बोर्ड को हम ओपन करते हैं हमारे बोर्ड हमारे पास जो आज नया बोर्ड आया है वो है n.h352.88v1 तो यह version 1 जो यहाँ पर देख सकते हैं यह Android board है बिल्कुल नॉर्मल सा आप देख सकते हैं इस board को कहीं पर भी fitting किया जा सकता है इसको आसानी से fitting करने के लिए यहाँ पर देखे एक side ही इसके जो inputs है यहाँ पर देख सकते हैं audio video है HDMI 2 HDMI है और USB है यहाँ पर audio का jack है और यह direct 12V से ही operate हो जाता है 12V का adapter है और यहाँ पर अगर आप किसी LCD में इसको लगा रहे हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों यह यहाँ पर इसका supply का jack है और जिस पर आप 12V की supply ground दे सकते हैं यहाँ पर आप इसके inverter के connection जो है वो कर सकते हैं 12V, backlight on off, adjust ground यहाँ पर connection बने हुए हैं और एक तरफ ही इसके यह connection होने की वज़ा से आप इसको असानी से fit कर सकते हैं इसी भी LED LCD TV में दूसरा इसके साथ है यह वाला जो remote आया हुआ है आप देख सकते हैं यह remote इसके साथ मिला है साथ में इसके की बोर्ड का connection जो है जक है वो हमें मिला है और इसको हम आज अपनी टेस्टर के उपर लगाते हैं और देखते हैं इसके अंदर किस तरीके का menu है किस तरीके का interface है यहां पर हमने हमारा जो नया universal board है इसको हमने लगा दिया इसमें power supply नहीं है इसके लिए हमने यहां पर 12V का adapter यूज किया है आप अगर किसी LCD में इसको लगा रहे हैं या LED में लगा रहे तो 12V का supply जो है और पुट वो दे सकते हैं इसके अंदर और यहां पर मैंने supply दे दिया है इसको 12V और power on करते हैं यहां पर देखिए 1366 668 resolution के अंदर यह हमारा board जो है वो है अभी non HD के अंदर अभी इसका resolution है अगर आप इसको full HD में लगाते हैं तो full HD का भी resolution आप remote से ही change कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यही इस तरीके का इंटरफेस यहां पर आप लोगों को दिखाई दिया तो इस तरीके यहां पर देखिए आया है मेनू जो इसका हम देख लेते हैं सबसे पहले इसका सिस्टम देखते हैं यहां पर देखिए दोस्तों 1GB 8GB का इसका internal memory जो है वो है storage यह 8GB और memory 1GB android version जो है यहां पर देख सकते हैं 12 android version है यह और बाकी इसका processor number यहां पर सारा कुछ दिया हुआ है अब हम back जाते हैं और इसका service menu open करके देख लेते हैं सबसे पहले हम हमको दबाना है source 208 यहां पर देख सकते हैं हमारा factory menu जो है service menu जिसे हम बोलते हैं वो open हो गया है कि यहां पर सारे option हैं यहां पर पैनल का setting दिया हुआ है अगर आपको पैनल सेटिंग चेंज करना है मिरर चेंज करना है यह मैपिंग आ रहा है तो यह पैनल सेटिंग में देख सकते हैं इस तरीके का problem है यह इस तरीके का interface है यहां पर देखिए LVDS format है वेसा है अगर यहां पर इस तरीके का मैपिंग आ रहा है तो यहां से आपको set करना है और mirror के लिए यहां पर option दिया लागा है नीचे देखिए मेरर यहां से आप चेंज करेंगो तो मेरर चेंज होता है इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं सर्विस मेनू इसका इन्पुट 208 सोर्स 208 खोल सकते हैं अब बात आती है इसके रेजुलेशन की यहां पर देखिए यह अब इसको अगर फुल एच्डी करना है तो हमें इसके लिए दबाना होता है सोर्स का बटन हमको पहले दबाना है उसके बाद हमको दबाना है एट वन थ्री थ्री टू जैसी हम यह दबाएंगे तो यह हमारा बोर जो है वो स्टैंडवाई में चला जाएगा यहां पर देख सकते हैं आप और स्टैंडवाई से जब हम इसको ओन करेंगे यहां पर देखिए दोस्तों यहां पर देखिए 1921,1080 रेजूलेशन के अंदर यह आ जाएगा तो full HD non HD resolution आप हमारे code से change कर सकते हैं मैं code भी आप लोगों को यहां पे दिखा लेता हूँ यहां पे दिखिए दोस्तों यह code है इसका HD के लिए है source 81331 full HD के लिए है source 81332 और service code जो है वो है source 208 यह इसका code है और इस तरीके से आप इस बोर्ड को install कर सकते हैं mirror mapping regulation सारा आप remote से इसका set कर सकते हैं उमीद करता हूँ कि यह जानकारी आप लोगों को पसंद आएगी वीडियो अच्छी लगे तो like जरूर करिएगा साथ और अच्छी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्नेवा दोस्तों